हेलो दोस्तों, आज मैं आपका फिर से एक बार वापस से स्वागत करता हूँ हमारी इस खूबसूरत सी चैनल JEE Multiverse पे, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है पे, ठीक है, ELECTRIC CURRENT पे नहीं लिख रहा, ठीक है, ELECTRIC CURRENT पे कर रहे हैं और आप सबको पता होगा कि ये MCQ दिख रहा है, MCQ 11 है, ठीक है। इसके पहले अगर आपको MCQ जैसे कि 10 है, 21 है, 10, 21 ऐसे कोई भी MCQ आपको चाहिए तो आप देख सकते हो पाथफाइंडर की करंट की प्लेलिस्ट में, ठीक है। तो आज तो हम कर रहे हैं ये इलेवेंथ वाला क्वेश्चन। अगर आपको इनफाइनाइट लेडर, हाँ दोस्तों इसमें भी इनफाइनाइट लेडर का थोड़ा सा कंसेप्ट यूज़ होने वाला है और इसमें मिक्स्ड मतलब इसमें कॉम्बिनेशन ऑफ बैटरी का भी थोड़ा सा कंसेप्ट यूज़ होने वाला है, ठीक है। तो अगर आपको इस सबसे, इस सब चीज़ों से अवेयर हो तो ही ये वीडियो को देखिए, वरना मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगा कि होता क्या है, ठीक है। तो आइए बिना किसी देरी के क्वेश्चन पढ़ते हैं और उसको समझते हैं और उसको सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों हाँ, अगर आपने हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है, और लाइक भी कर देना। तो अगर हम देखें तो इसमें क्या बोला, a circuit, a circuit, a circuit shown in the diagram extends to right into infinity, मतलब ये राइट तक इन्फिनिटी में एक्सटेंड हो रही है। ईच बैटरी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, मतलब सारी बैटरी का इधर दिख ही रहा है हमें, सबका वी है, इंटरनल रेजिस्टेंस आर है और सबको सीरीज में, ये देखो ये इंटरनल रेजिस्टेंस आर गिवन है, इंटरनल रेजिस्टेंस आर यहाँ पे है और ये फोर are से सीरीज में कनेक्टेड है सारी बैटरीज। तो हमें क्या बताना है, रीडिंग ऑफ, रीडिंग ये तो गिवन है, मतलब ये जो एम मीटर है वो क्या है, वो है आइडल, आइडियल एम मीटर है और हमें ये जो यहाँ पे जो हमारा एम मीटर है वो क्या है दोस्तों, आइडियल है, ठीक है, आइडियल एम मीटर है। और हमें बत और हमें उसकी रीडिंग का करंट दी, उसकी रीडिंग दी गई है आई, तो हमें क्या बताना है, वैल्यू ऑफ we, मतलब जो वी हम एक सर्किट ही बना लेते हैं, मतलब यही सर्किट बना लेते हैं। तो क्या होगा इधर, तो इधर क्या हो जाएगा, अरे ये क्या हो रहा है, हम्म, अरे सॉरी दोस्तों, सॉरी सॉरी सो सॉरी दोस्तों, ये एक रजिस्टर्स अपना और ये ऐसे इसका वी मान लेते हैं, वी ही एक ही बैटरी बना रहा हूँ मैं, और ऐसे ही इधर भी ऐसे अब इन्फिनिटी तक है, ठीक है। अज्यूम ये तो इंटरनल रेजिस्टेंस आर सबका है, वी और इसका भी आर, वी और इसका आर तो बना लिया, और ये four R, four R, four R, और ये एम मीटर अपना इधर लगा हुआ है, बैठा हुआ है एम मीटर और रीडिंग बता रहा है, ठीक है, और ये ऐसे इनफाइनाइट तक कनेक्टेड है। तो, तो अभी हम इसमें क्या करेंगे, हम इसमें क्या करेंगे, हम एक कंसेप्ट यूज़ करेंगे जो कि मतलब इम्पोर्टेंट कंसेप्ट तो नहीं है, सिर्फ पढ़ाया जाता है क्लास में हमको कि मिक्स्ड कॉम्बिनेशन, ये इन्फिनिटी तक याद रखो कि अगर अगर मैं ऐसी बैटरीज ले लूँ, अगर चलो दोस्तों हम तो पहले क्या करते हैं, हम सीधा सीधा इस फोर आर को और इस आर को क्या ले लेते हैं, सीरीज़ में ले लेते हैं, ठीक है। इस फोर आर और ये वाला जो आर है, ये वाला आर और ये वाला फोर आर को सीरीज़ में लेके मैं एक सर ऐसे फाइव आर और वी बन जाएगा, ऐसे वी बन जाएगा और इधर फाइव आर आ जाएगा, ठीक है, ऐसे वी बन जाएगा और इधर फाइव आर आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही इन्फाइनाइट तक है कनेक्टेड सब चीज़ें। तो, तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम ये करेंगे कि हम पहले ये जो इन्फाइनाइट तक सर्किट है, ये जो इन्फाइनाइट तक सर्किट है उसका इक्विवेलेंट निकालेंगे, equivalent E M F. We will find, we will find equivalent E M F, मतलब पूरी जो इन्फिनिटी तक सर्किट है उसका वो हम अभी सबसे पहले, सबसे पहले हम क्या करते हैं, आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए कि जब सब जब जब ये जो होती है सर्किट्स, मतलब बैटरीज जो होती है वो पैरेलल में होती है, तो उनका फॉर्मूला होता है summation of E M F by R upon summation of R, मतलब रेजिस्टेंस, ठीक है, मतलब वन अपॉन आर का समेशन ऑफ रेजिस्टेंस। ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए इक्विवेलेंट ई एम एफ का। जब बैटरीज जो होती है वो पैरेलल में कनेक्टेड होती है, तो सिंपली हम वही फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। तो अभी summation of E by R कितने तक, इन्फिनिटी तक कितना हो जाएगा, इन्फिनिटी तक हो जाएगा infinity multiplied by E by R, infinity into E by R, क्योंकि सबका ई बाई आर सेम ही आ रहा है, फाइव आर है इसलिए फाइव आर, चलो फाइव आर लिख देते हैं, E by R, E by R, E by R सबका वही आ रहा है। और समेशन अभी वन बाई आर कहाँ, वन बाई आर भी इन्फिनिटी तक, सबके रजिस्टर्स, ये जो रजिस्टर्स है वो भी इन्फिनिटी तक है, तो infinity multiplied by one by R मतलब one by five R in short, ठीक है। तो ये तो इन्फिनिटी इन्फिनिटी तो गया, फाइव आर और फाइव आर भी गया, तो हमारा इक्विवेलेंट ई एम एफ क्या आ गया, ई, ठीक है, इक्विवेलेंट हमारा ई एम एफ आ गया ई। हाँ दोस्तों, अभी यहाँ पे मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा कि इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप, अगर आप किसी भी सर्किट में जब पैरेलल में ई एम एफ, जैसे ऐसे हमें ऊपर क्वेश्चन में गिवन था, जब हमें ऊपर क्वेश्चन हम देखें तो हाँ यहाँ पे है क्वेश्चन, जब भी हम, जब भी हम ऐसे इन्फिनिटी में लगाते हैं, ये क्या हो क्या रहा है दोस्तों, एक मिनट दोस्तों, सो सॉरी, हम्म हाँ तो देखो यहाँ पे जब भी हम इन्फिनिटी पे लगाते हैं, इन्फिनिटी पे ऐसा होता है तो हमारे याद रखना है कि हम।
यूज़ करके हमने ई एम एफ ई ही आया हमारा इन शॉर्ट लास्ट में तो, ठीक है। तो अभी मैं ये सारी चीज़ें रफ कर देता हूँ और मैं आपको बता देता हूँ लिख के कि ये सब चीज़ें मिटा देते हैं हम अब, ठीक है। हम्म, कि जब भी व्हेनेवर द मतलब the cells are connected, connect, ये क्या दोस्तों देखो कनेक्टेड की स्पेलिंग गलत लिख दी, cells are connected, connected in parallel, in parallel, so equivalent EMF will come E itself। मतलब इक्विवेलेंट ईएमएफ जो होगा वो वही का वही आएगा, ठीक है, वही का वही आएगा, वो हमने यहाँ पे प्रूफ भी कर लिया। तो अभी बिना किसी देरी के हम, मैं अभी यहाँ पे एक सर्किट बनाता हूँ कि देखो ये सर्किट, ये हमारा क्या था, एम मीटर यहाँ पे लगा हुआ है और हमने ऐसे मान लेते हैं दोनों के बीच का वी इक्विवेलेंट, मतलब जो हमारा वी आया वो वी इक्विवेलेंट वही यही वाला है, पर अभी मान ऐसे लिख, लिखते हैं, मतलब ऐसे अच्छे से सॉल्व करते हैं। और अभी देखो इधर मान लेते हैं आर इक्विवेलेंट, मतलब ए और बी के बीच का जो आर इक्विवेलेंट आया वो हम मान लेते हैं, ठीक है। तो, तो अभी हमें आर इक्विवेलेंट भी निकालना पड़ेगा। तो हमें अगर आर इक्विवेलेंट निकालना है, देखो ये तो हमने निकाल लिया, वी के बराबर हमारा आ गया, पर सिर्फ आर इक्विवेलेंट बाकी है। तो अगर हमें आर इक्विवेलेंट निकालना है फोर आर और ऐसे आर, मतलब बैटरीज को निकाल दो, बैटरीज को निकाल दो ऐसे इनफाइनाइट तक, अभी आगे मैं नहीं बना रहा क्योंकि ऐसे इनफाइनाइट तक है, ठीक है। तो, तो अभी, अभी मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही एक कंसेप्ट आपको, मतलब इसके पहले वाले वीडियो में जो एम सी क्यू 10 था उसमें हमने क्या देखा था, ऐसे हम लास्ट वाले का जो आता है वह उसको हम इसके मतलब ऐसे पूरा हम ले और इतना ले तो वो सेम आता है हमारा, ठीक है। इसके पहले वाले वीडियो में हमने वही देखा था कि हम यहाँ से और यहाँ तक के बीच का निकाले, यहाँ से यहाँ तक के बीच का निकाले, वो सेम ही आएगा, क्योंकि समुंदर में एक बाल्टी पानी डालो या निकालो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो हम इसको भी वैसे ही सॉल्व करेंगे। तो आइए अभी इसको सॉल्व करते हैं, मतलब लिखेंगे कैसे वो देखते हैं हम, ठीक है। तो, तो अगर हम नीचे देखें तो इसको मैं मान लूँगा फोर आर, और ये तो आर का आर ऐसे पहली बार तो सर्किट हम बनाते हैं वो ऐसे ही बनाना है आर, और इसको हम मान लेंगे इक्विवेलेंट आ गया हमारा कितना एक्स, ठीक है। तो अभी इक्विवेलेंट हमारा आ गया कितना एक्स।
तो अभी अभी ये दोनों सर्किट जो आपको दिख रही है वो किसमें है, ये दोनों जो सर्किट आपको दिख रही है वो किसमें है, ये दोनों पैरेलल में है। तो क्या हो जाएगा, X R upon R plus X, X R upon R plus X. ये क्यों है, ऐसा क्यों हो रहा है, एक्स आर अपॉन क्या हो गया, आर प्लस एक्स। और ये और ये किसमें हो जाएंगे, अभी ये और ये किसमें हो जाएंगे, रुको दोस्तों एकदम अच्छे से ही दिखाता हूँ आपको। अगर आपको आता है तो दोस्तों ये पार्ट थोड़ा स्किप कर दो, खुद से कर लो तो आपका आंसर तो आ ही जाएगा। सिर्फ ऊपर का मैंने बता दिया आपको, ये हो जाएगा R X upon R plus X plus four R हो जाएगा इसका इक्विवेलेंट इक्वल टू एक्स। अभी यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है क्वाड्रेटिक सॉल्व करके, सिर्फ एक्स की वैल्यू ही आपको निकालनी है और कुछ ज़्यादा कुछ कर लगा देने का, ठीक है। एक्स की वैल्यू निकाल के v equal to I R लगा दो, मतलब आर की जगह पे यहाँ से जो x की वैल्यू क्वाड्रेटिक सॉल्व करके आएगी वो रख दो। और यहाँ से करंट तो हमें गिवन है आई, तो हमारा सीधा सीधा इस सवाल का क्या आ जाएगा, जवाब आ जाएगा, ठीक है। इस सवाल का हमारा सीधा सीधा जवाब आ जाएगा। आ, तो अगर दोस्तों आप सॉल्व करने के बाद इसको सॉल्व करोगे तो इसका जवाब टू नंबर आ जाएगा, दो नंबर, ठीक है, ओके। तो दोस्तों बेसिकली अभी देखो यहाँ से मैं आपको सॉल्व करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी आपको आता होगा, ठीक है, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना तो आपको आता ही होगा। तो वो यहाँ से आप देख लेना, आप आपके अब खुद से देख लो, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सा खुद से कर लो क्योंकि अभी पता नहीं फ़ोन में हुआ क्या है, ठीक है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू नहीं, मैं आपको बता देता हूँ आपको करना क्या है। मैं दूसरी बार बोल रहा हूँ, मैंने पहली बार भी बता दिया है, मतलब इसी वीडियो में पहले बता दिया। अगर आपको समझ में आ गया हो तो वीडियो को आप बंद कर सकते हो अभी। अगर यहाँ से अभी क्या करना है, ये x जो है उसकी वैल्यू क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करके निकालनी है और इधर से x की वैल्यू r की जगह रख दो, ठीक है, इधर से इस x की वैल्यू r की जगह रख दो। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। ऐसा हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने, हमने ये सर्किट बना रही, सर्किट बना रखी है, दिख रही है सबको, ये सर्किट आपको दिख ही रही है, दिख ही रही होगी। यहाँ पे, यहाँ पे ये जो सर्किट बनाई है वो दिख रही है, उसमें हमने वी इक्विवेलेंट तो निकाल दिया, वी आएगा वो हमने आगे देख लिया कि summation E by R upon summation one by R से, तो वो हो गया। और ये आर इक्विवेलेंट, आर इक्विवेलेंट निकाल लिया। अब आर इक्विवेलेंट निकाल लिया, वो एक्स को आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करके निकालना है। तो बाद में, बाद में यहाँ से देखो ये जो एक सर्किट ही हो गई। अब यहाँ से मान लो करंट फ्लो हो रहा है आई, और वही ये मेजर कर रहा होगा, वही करंट ये मेजर कर रहा होगा, एम्पियर जो है वही करंट मेजर कर रहा होगा। तो अभी हम ओम्स लॉ सीधा सीधा लगा देंगे, V equals to I R, मतलब V equals to I into R equivalent. तो यहाँ से।
करता हूँ कि वोल्टेज का फॉर्मूला मतलब ये वी का फॉर्मूला मिल जाएगा आपको, ठीक है, और वो ऑप्शन नंबर टू आ जाएगा, मतलब बी आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको सॉल्यूशन समझ में आएगा। इसमें थोड़ा आपको खुद से करना है तो दोस्तों प्लीज़ यहाँ पे रुक मत जाना, यहाँ पे इसकी वैल्यू सॉल्व करना और इसको इस इक्वेशन में डालना, और अगर ना आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना, मैं उस पर दूसरा वीडियो बना दूंगा और आपको बता दूंगा कि कैसे करना है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए बस यहाँ पे ही हम वीडियो समाप्त करते हैं। और दोस्तों और एक बार फिर अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारी चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है दोस्तों। Thank you दोस्तों मेरा ये वीडियो देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ ये मेरा जो सोल्यूशन है इलेवेंथ क्वेश्चन का वो आपको समझ में आया होगा। हो सके तो आप अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं अगर उसको भी सॉल्व करना हो तो। Thank you दोस्तों मेरा ये वीडियो देखने के लिए।